नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 26 जनवरी शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की प्रस्तावित परीक्षा की तारीख जारी की है। विस्तृत सूचना आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आयोग सचिव ने बताया कि पूरा लेखपाल, सहायक पूरा लेखपाल, शोध अध्येता, रसायनज्ञ एवं शोध अधिकारी, कला, साहित्य, संस्कृति व पुरातत्व विभाग प्रतियोगी परीक्षा 2024 का आयोजन तीन व चार अगस्त 2024 को किया जाना प्रस्तावित है। सहायक सांख्यिकी अधिकारी कृषि विभाग प्रतियोगी परीक्षा 2024 का आयोजन 25 अगस्त 2024 को किया जाना प्रस्तावित है। इसी प्रकार सहायक आचार्य संस्कृत शिक्षा विभाग प्रतियोगी परीक्षा 2024 का आयोजन 8 से 12 सितंबर व 14 व 15 सितंबर 2024 को किया जाना प्रस्तावित है। उक्त परीक्षाओं का विस्तृत कार्यक्रम यथासमय जारी कर दिया जाएगा। बूंदी पोक्सो कोर्ट के जज सलीम बदर ने छात्रा से रेप के आरोपी स्कूल और कोचिंग संचालक को अंतिम सांस तक आजीवन कारावास की सजा सुनाई, साथ ही दो लाख रुपए के जुर्माने से दंडित किया है। आरोपी ने पीड़िता के मोबाइल पर अश्लील मैसेज भेजकर पीड़िता को फेल करने की धमकी देकर स्कूल और कोचिंग सेंटर में रेप किया था। पीड़िता ने महिला थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि आरिफ मोहम्मद अंसारी निवासी ब्रह्मापुरी बूंदी ने उसके साथ रेप किया और फेल करने की धमकी देकर दुष्कर्म करता आ रहा है। पीड़िता ने बताया कि वह आरोपी के स्कूल में पढ़ती थी। आरोपी पीड़िता की अश्लील वीडियो और फोटो खींचकर उन्हें वायरल करने की धमकी देकर लगातार दुष्कर्म करता रहा। वहीं मामला दर्ज होने के बाद आरोपी फरार हो गया था। पुलिस ने आरोपी को घटना के चार महीने बाद गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया। सीकर जिले में बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम करने वाले एक शख्स से रोहित गोदारा के नाम से रंगदारी मांगने का मामला सामने आया है। आरोपी ने पीड़ित को रंगदारी नहीं देने पर पूरे परिवार को जान से मारने की धमकी दी है। रानोली थाने में चौपन वर्षीय कैलाश यादव ने दी रिपोर्ट में बताया कि उसके पास एक WhatsApp कॉल आया। आरोपी ने कहा कि वह रोहित गोदारा बोल रहा है, जिसके बाद कैलाश यादव ने फोन काट दिया। थोड़ी देर बाद फिर फोन आया तो रिसीव नहीं किया, जिसके बाद आरोपी ने WhatsApp पर वॉइस मैसेज भेजा और कहा कि तुम और तुम्हारा बेटा दुबई रहते हो, एक बेटा यहाँ रहता है, मुझे सब पता है, हमें रंगदारी नहीं देनी पड़ेगी, मैं प्रेम से कह रहा हूँ, अगर रंगदारी नहीं दी तो वह उसे वह उसके परिवार को जान से मार देगा। आरोपी ने कहा कि अगर उसे मुकदमा करवाना है तो करवा ले, फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। बाड़मेर जिले में नाकाबंदी तोड़कर शराब से भरी स्कॉर्पियो गाड़ी पुलिस पर चढ़ाने के प्रयास में पुलिस डीएसटी टीम का कांस्टेबल घायल हो गया। टीम ने स्कॉर्पियो पर पांच फायर कर टायर ब्रस्ट किए। घेर कर दो शराब तस्करों महिपाल सिंह निवासी डेम्बा सेडवा, सुरेश कुमार निवासी गुड़ा मलानी को दबोचा है। स्कॉर्पियो गाड़ी से अलग अलग ब्रांड के 130 अवैध कार्टन शराब के जब्त किए गए। मामला सिणधरी सर्किल ओवर ब्रिज का है। एसपी दिगंत आनंद के मुताबिक मुखबिर से सूचना मिली थी कि बायतू की तरफ से शराब से भरी दो स्कॉर्पियो गाड़ी बाड़मेर से सांचौर की तरफ जा रही हैं। इस पर कोतवाली पुलिस व डीएसटी की टीमों ने सिणधरी सर्किल के पास नाकाबंदी की। गाड़ियां आने पर रुकवाने का इशारा किया, लेकिन नाकाबंदी तोड़कर भागने का प्रयास करते हुए पुलिस टीम पर गाड़ी चढ़ाने का प्रयास किया। इस दौरान डीएसटी कांस्टेबल भूपेंद्र सिंह चोटिल हो गया। कोतवाल गंगाराम खावा ने स्कॉर्पियो गाड़ी पर पांच फायर कर टायर ब्रस्ट कर रुकवाया। वहीं जब्त अवैध शराब की कीमत करीब सात लाख रुपए आंकी गई है। चूरू जिले के सादुलपुर न्यायिक मजिस्ट्रेट कोर्ट ने 11 वर्ष पूर्व के शराब तस्करी के मामले में दो आरोपियों को तीन तीन वर्ष के कारावास व बीस बीस हजार रुपये के जुर्माने की सजा सुनाई है। अभियोजन अधिकारी विनोद बेनीवाल ने बताया कि 19 अप्रैल 2013 को सिद्धमुख पुलिस थाने के तत्कालीन एसएचओ ने चैनपुरा रोही में एक बिना नंबरी पिकअप से अवैध देशी शराब के 50 कार्टन व बियर के 25 कार्टन जब्त किए थे। आरोपी पुलिस को देखकर भाग गए थे। इसके बाद पुलिस ने बजरंग जाट निवासी भिवानी व नत्थू सिंह राजपूत निवासी गोगटिया काछावतान को गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया। न्यायिक मजिस्ट्रेट अभिलाषा जैफ ने आरोपी बजरंग व नत्थू सिंह को दोष सिद्ध पाए जाने पर तीन तीन साल के कारावास की सजा सुनाई, साथ ही बीस बीस हजार रुपये के जुर्माने की सजा सुनाई है। बूंदी की दबलाना पुलिस ने रैण में हुई युवक की हत्या के मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी सहित अन्य लोगों ने तीन दिन पहले प्रेमिका से मिलने गए युवक सहित उसके साथी के साथ मारपीट की थी, जिसके चलते एक युवक की इलाज के दौरान मौत हो गई थी। एसएचओ मुकेश कुमार ने बताया कि 23 जनवरी को थाना क्षेत्र के रैण इलाके में नरेंद्र और उसके साथी जुगराज के साथ कुछ लोगों ने मारपीट कर घायल कर दिया था। लोगों ने इन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया, जिसमें नरेंद्र की इलाज के दौरान मौत हो गई थी। इस मामले में कई लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया था। इस मामले में एक आरोपी रामराज को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस बाकी अन्य आरोपियों की तलाश में जुटी है। प्रदेश में सरकारी बिजली कंपनियों के कुप्रबंधन की वजह से बिजली संकट हो गया है। ऊर्जा विकास निगम की ओर से long time power purchase agreement नहीं होने और उत्पादन निगम के बिजली घरों के लिए पर्याप्त कोयला नहीं मिलने के कारण यह बिजली संकट एक महीने तक रहेगा। वर्तमान में बिजली की डिमांड सत्रह हजार मेगावाट तक पहुंच गई है। वहीं अब फरवरी में गेहूं, जौ की रबी फसल व सब्जियों की बुआई शुरू होने के साथ ही बिजली की डिमांड 10% तक बढ़ जाएगी। ऐसे में उद्योगों व ग्रामीण इलाकों को बिजली कटौती का सामना करना पड़ेगा। अधिकांश बिजली घरों में निर्धारित स्टॉक नहीं है, जबकि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा पिछले एक महीने में दो बार ऊर्जा विभाग की समीक्षा कर चुके हैं और बिजली व कोयला संकट को लेकर केंद्रीय ऊर्जा मंत्री व केंद्रीय कोयला मंत्री से मुलाकात भी कर चुके हैं।
प्रतापगढ़ जिले के घंटाली थाना क्षेत्र के बड़ापाड़ा गांव से घंटाली आते समय भाई बहन की बाइक की अन्य बाइक से भिड़ंत हो गई। इससे भाई की इलाज के दौरान मौत हो गई, जबकि बहन गंभीर रूप से घायल हो गई। जिला अस्पताल पहुंचे परिजनों ने बताया कि युवक 20 वर्षीय सुनील मीणा निवासी बड़ापाड़ा थाना घंटाली मजदूरी कर जोधपुर से अपने घर छुट्टियां बिताने आया था। इस दौरान घर से वह घंटाली कस्बा जा रहा था, तभी रास्ते में दूसरी बाइक से भिड़ंत हो गई। हादसे में सुनील की जिला अस्पताल में मौत हो गई, जबकि तेरह वर्षीय बहन प्रिया गंभीर रूप से घायल हो गई। सुनील की एक साल पहले ही शादी हुई थी। सुनील पिछले चार पांच दिनों पूर्व जोधपुर से प्रतापगढ़ छुट्टियां बिताने के लिए आया था। हादसे के बाद सारी खुशियां गम में बदल गई। अजमेर के मांगलियावास थाना क्षेत्र में महिला से रेप की वारदात सामने आई है। पीड़िता ने एक मेडिकल संचालक पर बीपी नापने के बहाने इंजेक्शन लगाकर रेप करने का आरोप लगाया है। ब्लैकमेल कर पीड़िता से करीब एक लाख सैंतीस हजार रुपये भी हड़प लिए। पीड़िता ने दी रिपोर्ट में बताया कि पति ने गांव के मेडिकल संचालक को घर पर दवाई भिजवाने को कहा। अप्रैल 2023 में घर पर बच्चे नहीं थे और वह अकेली थी। इस दौरान मेडिकल संचालक बीपी नापने की मशीन लेकर आया और बीपी नापने के बहाने उसे इंजेक्शन लगा दिया, जिससे वह बेहोश हो गई। इसके बाद आरोपी ने उसके साथ रेप किया और अश्लील फोटो ले लिए, जिनसे ब्लैकमेल कर एक लाख सैंतीस हजार हड़प लिए। साथ ही उसके साथ लगातार रेप किया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अलवर जिले में पिकअप की टक्कर से बाइक सवार दो युवकों की मौत हो गई। टक्कर के बाद पिकअप चालक भाग गया। हादसा अलवर के लक्ष्मणगढ़ के हरसाना रोड पर हुआ। पुलिस ने बताया कि पिकअप चालक तेज स्पीड से चला रहा था। बाइक सवार युवक 24 वर्षीय अमन और 22 वर्षीय अजय उर्फ अज्जू सैन हरसाना से लक्ष्मणगढ़ की तरफ आ रहे थे। हरसाना मोड़ पर पिकअप ने बाइक को टक्कर मार दी। मौके पर मौजूद लोग दोनों को अस्पताल लेकर गए, लेकिन दोनों की मौत हो चुकी थी। पुलिस ने मामला दर्ज कर पिकअप चालक की तलाश शुरू कर दी है। सीकर के सदर थाना इलाके में पड़ोसी महिला ने युवक के अश्लील फोटो और वीडियो वायरल कर दिए। महिला और उसके पति ने युवक के दोस्त की गाड़ी भी तोड़ दी। पीड़ित ने सदर थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि वह एक जनवरी को न्यू ईयर मना रहा था। इस दौरान अपने भाई के साथ घर पर खाना बना रहा था। पड़ोस में रहने वाली महिला घर से बाहर आकर चिल्लाने लगी और जाति सूचक गालियां देने लगी। महिला ने कहा कि मैं पैसे देकर रेप करने के झूठे केस में फंसा दूंगी। महिला के पति ने जान से मारने की धमकी दी और कहा कि यहाँ कोई भी पार्टी नहीं होगी। डर के चलते युवक और उसका भाई सीकर में ही अपने दूसरे घर पर चले गए। घटना के पहले पड़ोसी महिला ने चुपके से पीड़ित युवक के प्राइवेट फोटो और वीडियो रिकॉर्ड कर लिए और अब वायरल कर दिए। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।